शुक्ष शम्मर्दिव ज्यान चैनल में आपका हादिक श्वगत है मित्रो आज में जो बात करने जा रहा हूँ वो है नशा करने वालों के लिए नसेवरी लोगों के लिए आप पहेंगे कि आप ऐसी बात कपसे करने लगें वो भी संसार के ही अंग है और वो भी इस समाज का ही अंग है गरतियां करते हैं तो उसका फल भुगतते हैं परन्तू एक समाज से भी एक धार्मिक देटिका और एक कुछिकिस्तक का करतब भी बनता है किसी से भी घ्रणा न करें नफरत न करें और उनके भले के लिए जो भी कर सकता है करें तो जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब पर लें और गंटी का बटन आप दबा लें जिससे की नूटिफिकेसन आन हो जाएगा और हमारे इस यूनिक चैनल यूटूब चैनल सुक्सम्रदिविज्यान के आप मेंबर बन जाएंगे जो की बिलकुल निश्रुलक है और आपके सरीर की आपके धर्म की आपके कामनाओं की आपके कष्टों से आपके मुक्ति की ये चिंता करता है और आपकी रख्षा करता है तो चाहे आप बाडिगार्ड माल ले इस चैनल को अपना आप इसको अगर अपने मुबाइल में सब्सक्राइब कर रखे हैं हर पल आपकी देखभाल करेगा और आपकी क्या समस्या है वो भी आप बताएंगे उसका भी नरा करन होगा चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं मित्रो हम में से बहुत सारी लोग ऐसे होते हैं जो किसी ने किसी नसे को कर रहे होते हैं चाहे वो सिग्रेट पी रहे हों बीडी पी रहे हों तमबापू खा रहे हों या चरस गांजा अफीम इत्यादी घातक नसों की चपेट में हों क्रमश्रह हम इन पर चर्चा करेंगे आज चर्चा करने जा रहे हैं शराब पिने वालों के लिए कि जो शराब पीते हैं एक तो अपने तनका नास करते हैं और अपने परिवार को भी दुख की गहरी खाई में धकेल देते हैं मन से चाहते हैं कि मैं सराब छोड़ो दूँ ठीक हो जाऊं डाक्टर निकर रखा है कि अगर आप सराब नहीं छोड़ेंगे तो आप मर भी सकते हैं फिर भी वो सराब को छोड़ो नहीं पाते ऐसे लोगों के लिए मैं उपाई लेकर क्याया हूँ यगर आप सराब को छोड़ना चाएते हैं तो सबसे पहले ये समझ लीजिएगा कि सराब या कोई भी नैसे किल्लत अगर लगती है तो सरीर में सलफर की कमी हो जाती है तो आप सलफर का प्रयोग करना सुरू करदें अब सलफर का प्रयोग कैसे करना है तो होमियोपैथ में सलफर नामक एक दवा आती है आप उस सलफर नामक दवा को ले ले और उसकी 4-5 बून पानी में डाल करके आप ले सकते हैं पोटेंसी रोप के अनुसार तै होती है इसके लिए किसी होमें पैसे आप सला ले सकते हैं क्या potency होती और दूसरी बात ये है कि sulfur का मुख्य एक सुरोत है ginger जिसको हम अधरक कहते हैं और जो सूख जाती है जब तो सुखा करके उसे सोंठ बना ली जाती है सोंठ एक मसाला है तो जहां पर हरी अधरक ना मिले वहां पर सोंठ का इस्तिमाल करना चाहिए और जहां पर अधरक मिल लही है वहां पर अधरक का प्रिव कर दिना चाहिए तो अब क्या करना है कि अधरक को छोटे छोटे टुकड़े काट करके उसमें कागजी नीमू ले करके उसमें निचोड़ दीजिएगा इसके बाद में वो जब कुछ दूप में सुखा ले दुबारा नीमू को निचोड़ दें इसको निचोड़ने को और सुखाने को भावना देना कहते हैं तो अधरक में आप भावना देंगे नीमू के रसकी तजपस्चात उनको किसी काच के जार में रखेंगे और शुद्ष हनी यानी सहद उसमें डाल करके रख देंगे और दो-चार बिन उनको धूप दिखा देंगे ये आपका बंकर के त्यार है इसके बाद इसको आप एक चमच के लगवग देली ले सकते हैं क्रम से धिरे-धिरे सल्फर की कमी पूरी हो जाएगी घरवलून उसका है अगर इसका प्रियोग न करना चाहें तो आप सल्फर नामक दवा का प्रियोग कर लें और तीसरी बाद कि जो लोग तंबाकू इत्यारी का सेवन करते हैं वो टेबैकम 200 नामकी दवा आती है उसको सुबह दुपैर साम अगर पांच-पांच बूंद पानी में लेते रहें तो धिरे-धिरे तंबाकू की लट छूट जाती है बीडी, सिगरेट, चेलम, गांजा, इत्याद की लट इससे छूट जाएगी और इसके बाद में एक और चीज है कि जब कोई नसा करता है सराब का नसा करता है तो सराब के नसे को करने से किड़नी पर बुरा प्रभाव पड़ता है लीवर पर बड़ा प्रभाव पड़ता है तो आप क्या करेंगे इसके लिए बाजार में लिफ 52 नाम की दवा मौजूद है एक लिफ 52 डियस आती है एक लिफ 52 प्लेन आती है तो आप डियस का प्रयूख करेंगे क्योंकि सरावी जो लोग होते हैं सराव के नसे में जो होते हैं उनको प्लेन वाली दवा उतनी कारगर नहीं होगी एक डियस उसकी लिफ 52 डियस सुबह एक लिफ 52 डियस साम को ये दो तीन महिने तक लेनी चाहिए इससे शराब के दोरा होने वाली लीवर की चती काफी हज़तक कम हो जाएगी और लीवर अपना काम करने लगे ता ये तो मैंने कुछ उपाया को बताए लेकिन अगर कोई बेक्ती सराब को छोड़ना ही चाहता है और उसकी सराब फिर भी नहीं छूट रही उसकी विल पावर कमजोर है तो हमारे किसी सीविर में आ करके या परसनल शंपर करके हमारे पास आएगा और हम उसको दो या तीन बार में अधिकतम तीन बार या चार बार में बुला करके और उसको योग क्रियाओं का ग्यान देंगे योग के माद्यम से उसके नसे को बिलकुल खत्म कर देंगे नसा वो करेगा ही नहीं और अगर करेगा तो नसे के पहले जब हूँ नसा करने की सोचेगा उसके दो मिनिट पहले उसकी हालत द्गड़ने लगेगी और किसी भी हालत में वो नसाल नहीं कर पाएगा वो सराप की बोतल हाथ में पकड़ेगा तो लेकिन पी नहीं पाएगा ये मेरी गैरंटी है अब इन में से जो भी उपाय आप कर सकते हैं पहले तो आप घरेलू उपाय करें इसके बाद मेडिकल के उपाय कर लिए जो मैंने बताए और तीसरे जब फिर भी रोग ज़्यादा बड़ा हुआ हो तो फिर उसको हमारे पास लाने का तश्ट करें उसका नसा दूर करने में हम आपकी मदद करेंगे मिस्त्रो अगर ये नसा दूर हो जाता है तो तीन फायदे होते हैं एक तो घर का पैसा बचता है नमबर दो आपका सरीर रोगी होने से बचता है मरत्यू से बचता है साल में भारत में ही कम से कम लाखो लोग नसे का सिकार हो जाते हैं सराप से होने वाली मरत्यू का सिकार हो जाते हैं वो बचेगा और तीसरे आपके घर में सुकसानती आएगी आपके बच्चे एक खुसोंगे जो पैसा आप नसे में लगाते हैं वो पैसा आप अपने बच्चों के लिए लगाएं उनकी सिक्षा में खर्च करें उनकी लाइफ इस्टायल बदलने में खर्च करें पतने की लाइफ इस्टायल बदलने में खर्च करें, घर में सुक्सान्ति का महौल बना में और आयरवेद को, अपने महानरिसीयों को इसके लिए धन्यवाद दें हमारे ग्रंथों में जो महानरिसी लिग गए हैं जीवन भर का निचोड़, पूरा जीवन जुनों ने खपा दिया इस छेतर में जुरों कैसा लगा आज का वीडियो आपको मैंने जो बताया कि सराब से, आज मैंने सराब से और कुछ हद तक तंबाकू से बचने का उपाय बताया क्रम सह अब जो घातक और भी नसे कर रहे हैं लोग उनके जीवन के रच्छात के लिए हम आपको आगे कभी वीडियो में बताएंगे और आप लोग कमेंट करके वीडियो बनाने के लिए प्रेरित किया कीजिए कि हम किस देशे पर आईरवेद के छेतर में आपको वीडियो दें देखिए ऐसे तो हम जो भी मनाता है जो हम समझते हैं कि आवसेख है वो वीडियो बना करके हम उस रोग के बारे में आपको दे देते हैं शाधनाओं के शमंद में भी यही, हाँ, शाधना का छेतर मेरा शेमित है, शेमित इसलिए कहूँगा, कि जो शाधना में करवाता हूँ, करता हूँ, सिर्फ वही बता सकता हूँ, सात्विक रूप से की गई साधनाओं के बारे में आप मुझसे पूछ सकते हैं, तामसिक इत् साधनाओं के बारे में आपको कोई भी जानकारी नहीं दे सकता और शिकिस्सा छित्र में कहीं से भी आप किसी विरोग के श्रमंद में पूछ सकते हैं कह सकते हैं कि इस पर वीडियो बनाया जाए जितने जदा कमेंट आएंगे उस आधार पे हम वीडियो बनाएंगे जिससे कि घर बैठे आपको उस चीज की जानकारी प्राप्त हो सके और घर बैठे आपको उसका निदान मिल सके और आपका पैसा और आपका स्वास दोनों बज सके मिलते हैं ले वीडियो में तब तक के लिए जै स्री राम, जै धनवंतरी, जै आरविद